BSc part two, good morning. आज अपन थर्मोडायनेमिक्स में आगे का पढ़ रहे हैं, रुद्धोष्म उत्क्रमणीय प्रक्रम में प्रसार कार्य, work of expansion in adiabatic reversible processes. उत्क्रमणीय परिस्थितियों में आदर्श गैस द्वारा किया गया कार्य W बराबर होता है limits V1 V2 P into delta V। चूँकि प्रक्रम उत्क्रमणीय अतः प्रेशर में लगातार परिवर्तन हो रहा है, अतः P को V के पदों में व्यक्त करने पर तो PV gamma is equal to constant K, तो P is equal to होता है K बटा V और गामा। P का ये मान समीकरण एक में रखने पर W is equal to V one V two K V gamma D into delta V, और K constant है इसे हमने बाहर निकाल लिया तो it is equal to K V one V two D V बटा वी गामा। इसको हल करने पर ये बराबर होता है one over one minus gamma K V two one minus gamma minus K V one one minus gamma. हम जानते हैं P one V one gamma is equal to P two V two gamma is equal to constant, ये मान वी के स्थान पर रखने पर तो W is equal to one minus gamma P two V two gamma minus multiplied by V two one minus gamma, ऐसे minus P one V one gamma V one one minus gamma. तो W is equal to होता है one over one minus gamma P two V two minus P one V one, और it is equal to one over one minus gamma N R T two minus N R T one, क्योंकि P V is equal to N R T, जहाँ वी टू है वहाँ टेम्परेचर टी टू है, जहाँ वी वन है वहाँ टेम्परेचर टी वन है। तो W का इक्वेशन होता है उत्क्रमणीय प्रसार कार्य में W कार्य बराबर होता है N into R T two minus T one divided by one minus gamma. इसका एक वैकल्पिक रूप है जिसमें गामा को हम C P minus C P बटा सी वी रखेंगे और आर को हम लिखेंगे C P minus C V. तो W is equal to N C P minus C V bracket में T two minus T one divided by one minus C P बटा सी वी. तो ये बराबर होता है minus N C P minus C V T two minus T one और ब्रैकेट में नीचे C P minus C V divided by C V. यदि इसको हल करें तो W is equal to minus N C V T two minus T one, क्योंकि C P minus C V ऊपर भी है और नीचे भी है, कट जाता है, तो W is equal to minus N C V T two minus T one, ये एन मोल के लिए है। यदि एक मोल गैस हो तो W is equal to minus C V T two minus T one. अब आपको नेक्स्ट पढ़ा रहे हैं जूल का प्रयोग। जूल का प्रयोग है डी ई बटा D V at constant temperature, अतः आंतरिक ऊर्जा में आयतन के साथ परिवर्तन स्थिर ताप पर, इसको हम आंतरिक दाब भी कहते हैं।
जूल ने एक प्रयोग किया जिसमें उपकरण लिया, जिसमें दो बल्ब थे, ए तथा बी, और ये दोनों नल नल दोनों बल्ब एक नली द्वारा जुड़े हुए थे, जिसमें कि हमने एक सी स्टॉपर लगाया हुआ है। ये प्रयोग में आपको एपरेटस दिख रहा है। बल्ब ए में हम 20 एटमॉस्फेरिक शुष्क वायु भर देते हैं और बी को पूर्णतया निर्वातित कर लेते हैं और सी को हम बंद रखते हैं। संपूर्ण उपकरण को एक बड़े कैलोरीमीटर जल में रख देते हैं। जल को विलोडक से, स्टेरर से थोड़े से तीव्रता से हिलाते हैं, जिससे कि पूरे कैलोरीमीटर में तापमान एक जैसा हो जाए। उसका ताप तापमापी द्वारा माप लिया जाता है। इसके पश्चात हम सी को, जो बीच में स्टॉपर सी लगा है, इसको खोल देते हैं, जिससे वायु बल्ब ए से वायु बी में आ जाती है और दोनों में बराबर मात्रा में भर जाती है। कुछ समय पश्चात जब तापीय साम्य स्थापित हो जाता है तो हम तापमापी से पुनः ताप ले लेते हैं। जूल ने नोट किया कि जूल के ताप, जूल ने नोट किया कि जल के ताप में रोधनी रोधनी खोलने से पहले तथा बाद में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। क्योंकि जल के ताप में कोई परिवर्तन नहीं हुआ, अतः तंत्र की ने ना तो ऊष्मा अवशोषित की और ना ही ऊष्मा मुक्त की। इस प्रकार Q बराबर ज़ीरो। चूँकि गैस निर्वात में प्रसारित हो रही है, अतः गैस द्वारा किया गया कार्य भी शून्य होगा, तो W is equal to zero. ऊष्मा गतिकी के प्रथम नियम के अनुसार डेल्टा E होता है Q minus W, तो delta is equal to zero minus zero is equal to delta is equal to zero. अतः आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन शून्य के बराबर होता है। यदि हम टी ई को टी तथा वी का फलन माने तो E is equal to function of T into V, तब delta E is equal to delta E delta T at constant volume multiplied by delta T plus delta E divided by delta V at constant temperature T D V. D T बराबर ज़ीरो है क्योंकि आपने देखा ताप में कोई परिवर्तन नहीं होता, डेल्टा ई बराबर ज़ीरो है, अतः हम देखते हैं कि delta E delta V T delta V multiplied by delta V बराबर ज़ीरो, क्योंकि इसमें पहला पद डेल्टा ई भी शून्य हो गया और दूसरा पद जहाँ डी टी का गुणा हो रहा है वो भी शून्य है, तो सिर्फ एक ही टर्म रह जाता है डेल्टा ई बटा delta V at constant temperature और डेल्टा we, इसका multiplication is equal to zero. अब चूंकि आयतन में परिवर्तन हो रहा है तो हम डेल्टा we को शून्य नहीं मान सकते, तो डेल्टा ई बटा delta V at constant temperature is equal to zero. तो जूल के प्रयोग से यह निष्कर्ष निकलता है, आदर्श गैस के रुद्धोष्म प्रसार में आंतरिक ऊर्जा में कोई परिवर्तन नहीं होता, इसे हम जूल का नियम कहते हैं।
आदर्श गैस की आंतरिक ऊर्जा केवल ताप का फलन होती है, आयतन पर अनाश्रित होती है। आयतन पर यह निर्भर नहीं करती, सिर्फ ताप पर निर्भर करती है। इसलिए internal energy is function of temperature only. Joule का नियम केवल आदर्श गैसों पर ही प्रयुक्त होता है और वास्तविक गैसों पर यह प्रयुक्त नहीं होता। तथा डेल्टा ई बटा delta V at constant temperature को हम आंतरिक दाब भी कहते हैं। Thank you.